Hello everyone, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस सीरीज़ में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं UP PGT commerce का previous year question paper with the detail explanation. यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन के साथ साथ बाकी क्वेश्चन भी प्रिपेयर होने वाले हैं। ये जो एग्ज़ाम है हेल्ड हुआ था 22 फेब 2015 को और ये पार्ट टू है। इससे पहले मैं इसकी एक वीडियो प्रोवाइड करा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी है तो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फटाफट से शुरू करते हैं। First question is which of the following asset is usually not depreciated. इनमें से कौन सी असेट है जो यूजुअली डेप्रिशिएट नहीं की जाती, जिस पर डेप्रिशिएशन नहीं लगाया जाता? Options are land, building, plant या फिर furniture. तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक ऑप्शन चूज करना है, then अपना आंसर मैच करना है। तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये हो जाएगा लैंड, क्योंकि लैंड पे हम यूजुअली डेप्रिसिएशन नहीं लगाते। डेप्रिसिएशन क्या होता है? Fall in the value of fixed asset, right. तो इसके अंदर ये तीनों कैटेगरी पे डेप्रिसिएशन लगाया जाता है, लेकिन लैंड के ऊपर नहीं लगाया जाता, क्योंकि डेप्रिसिएशन जो हम लगाते हैं वो हम यूजुअली लगाते हैं ऐसी असेट के ऊपर जिसकी लाइफ जो है फाइनाइट होती है, और लैंड की लाइफ फाइनाइट नहीं होती, इनफाइनाइट कंसीडर की जाती है। ओके, तो हमारा राइट ऑप्शन हो गया लैंड। और यहाँ पे थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन है। Land although is a fixed asset is never depreciable because it has an unlimited useful life and therefore cannot be depreciated. Okay, जो रीज़न अभी मैंने आपको बताया। Depreciation is the allocation of the cost of fixed assets over its useful life. अब हमें यहाँ पे इसकी यूजफुल लाइफ नहीं पता क्योंकि अनलिमिटेड होती है, तो उस कॉस्ट को कैसे हम एलोकेट कर सकते हैं उसकी यूजफुल लाइफ में, इसलिए लैंड के ऊपर जनरली डेप्रिसिएशन नहीं लगाया जाता। Value of land cannot be reduced to zero and it cannot be allocated over its useful life. Okay, तो I hope अब आपको इसका आंसर पता चल गया होगा या फिर आपको पहले से भी पता होगा। Next question is all the following are the example of the profit center with an airline except. मतलब ये सारे ही यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो किसी एयरलाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉफिट सेंटर का एग्जाम्पल नहीं है। Options are in flight magazine या फिर merchandising या फिर एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस या फिर ticketing. तो फटाफट से अपना एक आंसर चूज करो, फिर हम इसका राइट ऑप्शन देखते हैं। So the right option is aircraft maintenance. देखो प्रॉफिट सेंटर की बात हो रही है यहाँ पे, अगर हम इन फ्लाइट मैगजीन देते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे हमारा कोई प्रॉफिट मोटिव होगा, ठीक है। merchandising मतलब कि हम किसी स्ट्रेटेजी के थ्रू अपनी गुड्स को सेल या परचेज करते हैं, ठीक है, सेल करते हैं बेसिकली गुड्स एंड सर्विसेज को, तो यहाँ पे भी हमारा कुछ ना कुछ प्रॉफिट मोटिव होगा। ticketing में भी हमारा प्रॉफिट मोटिव होता है वहाँ पे, लेकिन एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस जो है एज सच कोई प्रॉफिट सेंटर नहीं होता इस केस में, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया।
Next question is a partner in a firm, partnership से रिलेटेड क्वेश्चन है तो ध्यान से पढ़ना सारे क्वेश्चन ऑप्शंस जो भी यहाँ पे दिए हुए हैं, फिर अपना आंसर चूज करना है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान से पढ़ना है। A partner in a firm, option A है can not transfer his share to an outside, वो अपना शेयर ट्रांसफर नहीं कर सकता आउटसाइड आउटसाइडर को। B option is can transfer his share to an outsider with the consent of the majority partners, कर सकता है शेयर ट्रांसफर लेकिन उसको मेजोरिटी पार्टनर्स की कंसेंट लेनी पड़ेगी। Next option is can transfer his share to an outsider without the consent of the any other partner, वो कर सकता है बिना किसी की कंसेंट लिए, बिल्कुल अपना शेयर ट्रांसफर कर सकता है, ऐसा बोला जा रहा है इस ऑप्शन में। D option is can transfer a share to an outsider with the consent of all the other partners, मतलब कर तो सकता है शेयर को ट्रांसफर लेकिन उसे सारे पार्टनर्स की कंसेंट लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको अपना ऑप्शन आई होप आपने चूज कर लिया होगा। जो इसका करेक्ट ऑप्शन है ये है ऑप्शन नंबर डी। अब देखो यहाँ पे कंफ्यूजन जो होती है ना हमें ऑप्शन नंबर बी और डी में होती है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है यहाँ पे, ठीक है। अब वो कंफ्यूजन क्या होती है कि यहाँ पे लिखा है with the majority of partners के, चलो मेजोरिटी ऑफ पार्टनर्स बोल रहे हैं दैट मीन्स वो हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं या कोई बात मानी जा सकती है, लेकिन पार्टनरशिप के केस में मेजोरिटी वाला कॉन्सेप्ट काम नहीं करता है, ये चीज़ ध्यान रखना। पार्टनरशिप में कोई भी चीज़ होती है वो सभी पार्टनर्स की कंसेंट होनी चाहिए। अगर पांच पार्टनर्स हैं लेट से, इसमें से अगर चार पार्टनर्स एग्री कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए और एक पार्टनर एग्री नहीं कर रहा, दैट मीन्स वो काम नहीं किया जाएगा जब तक सारे पार्टनर एग्री नहीं करते। तो अगर हम ट्रांसफ़र ऑफ शेयर की भी बात करें तो वो तभी हो सकता है जब सारे ही पार्टनर्स की कंसेंट ले ली जाएगी, सिर्फ मेजोरिटी से काम नहीं चलेगा। So the right option is D, can transfer a share to an outsider with the consent of all other partners. This is our right option. Next question देखते हैं। The main drawback of functional organization developed by the Taylor is that it fails to recognize. मतलब यहाँ पे जो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन की बात की है, ये थ्योरी किसने दी थी? टेलर ने दी थी, ठीक है, एफ डब्ल्यू टेलर ने दी थी। अब ये बोल रहा है कि ये फेल करती है इन चारों ऑप्शंस में से किसको रिकॉग्नाइज करने के लिए। तो option A is downward flow of authority, या फिर option B is principle of equity, option C is principle of unity of command, या फिर नन ऑफ द अबव। अब आपको यहाँ पे चूज करना है अपना करेक्ट ऑप्शन। तो सबसे पहले देखो यहाँ पता होना चाहिए आपको फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है। फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है जहाँ पे फंक्शन फंक्शंस के बेसिस पे हम एक ऑर्गेनाइजेशन को डिवाइड करते हैं। लाइक ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाते हैं on the basis of functions. Like आपका एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हो गया, राइट, आपका एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो गया, आपका एक फाइनेंशियल डिपार्टमेंट हो गया, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स हम बनाते हैं। तो इसमें भी क्या होता है, अब डाउनवर्ड फ्लो ऑफ अथॉरिटी तो होता है, अब इन डिपार्टमेंट के अंदर भी एक पर्टिकुलर कोई हेड है ऑर्गेनाइजेशन का, अब डिपार्टमेंट के अंदर भी अपने अपने हेड्स हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इनके नीचे भी लोग काम कर रहे हैं, तो फ्लो ऑफ अथॉरिटी तो होता है, तो ये इसको फेल नहीं होता करने के लिए, ठीक है, ये होता है इसके अंदर। प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी भी होता है, सबको इक्वली ट्रीट करना है, ये दिया है टेलर ने अपने प्रिंसिपल में। देन अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, या तो principle of unity of command या फिर नन ऑफ द अबव। अब देखो यहाँ पे जो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन होती है ना, इसके अंदर एक इंडिविजुअल को काफ़ी सारे हेड से डायरेक्शंस मिल जाती है, क्योंकि ये जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं इन सबको मिलजुल के काम करना होता है, राइट। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है, जो रूल है वो फॉलो नहीं होता। कौन सा principle? Principle of unity of command. Principle of unity of command क्या होता है, ये फेयोल ने दिया था कि एक पर्सन को एक टाइम पे एक ही हेड से कोई अथॉरिटी, सॉरी, कोई काम मिलना चाहिए, कोई ऑर्डर मिलना चाहिए, ठीक है, और वो उसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। This is basically called unity of command. एक टाइम पे एक ही कमांड मिलनी चाहिए और एक ही बॉस से मिलनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये फेल हो जाता है फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। यहाँ पे ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। The functional expert exercise functional authority over subordinates in the other department. जो फंक्शनल एक्सपर्ट होते हैं उनके जो अथॉरिटी होती है वो बाकी डिपार्टमेंट्स के सबॉर्डिनेट्स के ऊपर भी होती है, इसलिए वो हमारा राइट ऑप्शन था। Okay, next question is national income in India is estimated by. जो National income है इंडिया में वो एस्टिमेटेड की जाती है किसके द्वारा? ऑप्शंस आर CSO यानी कि सेंट्रल स्टैटिकल ऑफिस या फिर central statistical organisation. Next option is finance commission या फिर Planning Commission या फिर Indian Statistical Institute. तो अब आपको यहाँ पे अपना सही ऑप्शन चूज करना है। तो इसको समझते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे देखो ये जो पेपर है ये 2015 का है, तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट ऑप्शन है ये डेफिनेटली CSO हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे CSO हमारा करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन अब यहाँ पे थोड़े से चेंजेस आए हैं, एक बार इसको समझ लेते हैं। The India, sorry, in India the estimates of the national income are prepared by the Central Statistical Organization CSO. Every year it issues a white paper on a national income estimates. तो अब आपको यहाँ पे एक चीज़ और क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे ये वाइट पेपर पे इशू होता है, ठीक है, जो हमारी National income का एस्टिमेट किया जाता है। The first attempt to calculate national income of India was made by the Dadabhai Naoroji. जो सबसे पहले ऐसा सुझाव दिया था या जिसने इनिशिएटिव लिया था कैलकुलेट करने का या एस्टिमेट करने का National income को, ये किसका था? दादा भाई नारोजी का था। इन्होंने ये कब स्टार्ट किया था? 1867 में। Who estimated per capita income to be rupees twenty, उस टाइम पे ये मेजर की गई थी। अब इसमें चेंजेस क्या हुए हैं?
On May 23 2019, एक बार डेट चेक कर लेना अपने हिसाब से, the government announce that the National Sample Service Office यानी कि NSSO will be merged with the Central Statistical Office यानी कि CSO to form the National Statistical Office NSO। मतलब कि NSSO plus CSO को मिला के अब बना दिया है इन लोगों ने NSO, National Statistical Organisation। तो अब अगर ये क्वेश्चन आता कि कौन एस्टिमेट करता है National income को इंडिया में, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा NSO। ओके, तो यहाँ से इस क्वेश्चन से आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन जो हैं प्रिपेयर हो गए होंगे I guess तीन चार। अब यहाँ पे एक और चीज़ देख लेते हैं, Planning Commission. अब Planning Commission को भी हटा के नीति आयोग ने रिप्लेस कर दिया Planning Commission को, तो ये चीज़ें भी ध्यान रखना और डेट देख लेना इनकी कि कब है Planning Commission को कब रिप्लेस किया गया है नीति आयोग के द्वारा। ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है और पूछी जा सकती हैं आपसे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The concept of mixed economy means, जो कॉन्सेप्ट होता है mixed economy का, इसका क्या मतलब होता है? Options are to have balance development in the agriculture and industrial sector, या फिर simultaneously the development of the rural and urban sector, या फिर to have the equal distribution of wealth among the rural and urban poor, या फिर simultaneously existence of the private and public sector. अब यहाँ पे आपको करेक्ट ऑप्शन अपना चूज करना है। तो mixed economy हम सबको पता है जहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर यानी कि पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर मिलके काम करते हैं। So the right option is D, simultaneously existence of the private and public sector, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी अब हम देख लेते हैं अलग अलग सिस्टम्स होते हैं इकोनॉमी के अंदर हमारे। एक होता है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, जहाँ पे जो पावर होती है मतलब कि जो फॉर्म में होती है बेसिकली प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा यहाँ पे अथॉरिटी दी जाती है, ज़्यादातर प्राइवेट ही होता है सब कुछ, ठीक है। एक होती है सोशलिस्ट या फिर कम्युनिस्ट इकोनॉमी, जहाँ पे जो मोस्टली पावर होती है वो गवर्नमेंट के द्वारा रूल किया जाता है, वहाँ पे सारे डिसीजन गवर्नमेंट लेती है। लेकिन mixed economy लाइक इंडिया, यहाँ पे जो पावर होती है वो जो परफॉर्मेंस होती है वो गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों की ही देखने को मिलती है हमें। अब आपको यहाँ पे ये चीज़ भी पता होनी चाहिए कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के क्या क्या एग्जाम्पल है, सोशलिस्ट इकोनॉमी के क्या क्या एग्जाम्पल है, या फिर mixed economy के क्या क्या एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें खुद से ध्यान से गूगल कर लेना इनको, क्योंकि आप जब खुद करते हो कुछ चीज़ें तो वो आपको बहुत टाइम तक रिटेन रहती है माइंड में, ठीक है। और आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हो, ताकि एक बार आप खुद से गूगल करोगे, एक बार उसको कमेंट करोगे तो आपको वो लंबे समय तक याद रह जाती हैं चीज़ें, ठीक है। एक चीज़ और, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को हम कमांड इकोनॉमी भी बोलते हैं, तो इसको ध्यान रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि कभी कभी कैपिटलिस्ट की जगह कमांड इकोनॉमी लिख के दे देता है। Okay, next question is The most important economic function of a stock exchange is to, जो फंक्शन होता है स्टॉक एक्सचेंज का उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक फंक्शन कौन सा है? Safeguard the interest of the private investors, sorry safeguard the interest of the investors, सिर्फ इन्वेस्टर्स की बात हो रही है। Help in the capital formation of the country या फिर provide facilities for the speculation, provide a ready market for the old securities. अब हमें यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन चूज करना है कि कौन सा मेन फंक्शन होता है, इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है स्टॉक एक्सचेंज का। तो फटाफट से अपना आंसर चूज कीजिए। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा provide a ready market for the old security. Stock exchange जो होता है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सिक्योरिटीज जो होती हैं उनके लिए हमें प्लेस प्रोवाइड करता है, मार्केट प्रोवाइड करता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। ओके, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है एक स्टॉक एक्सचेंज का। Next question is which of the following goods और services could not be provided by a pure free market economy. मतलब इनमें से कौन सी गुड्स और सर्विसेज प्योर फ्री मार्केट के द्वारा प्रोवाइड नहीं की जाती या नहीं की जानी चाहिए। Options are public transport system, pension, national defence या फिर एजुकेशन। तो अब यहाँ पे आप अपना ऑप्शन गैस कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे बात हो रही है प्योर फ्री मार्केट इकोनॉमी की कि इसके द्वारा कौन सी सर्विस या गुड्स प्रोवाइड नहीं करानी चाहिए। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी ये प्रोवाइड करा सकते हैं, पेंशन भी एंड एजुकेशन भी, लेकिन जनरली ऐसा माना जाता है कि जो डिफेंस है, नेशनल डिफेंस है, वो गवर्नमेंट का ही रूल होना चाहिए, वहाँ पे उन्हीं को ये सर्विस प्रोवाइड करानी चाहिए। So the right option is national defence. Next question is the existence of a joint stock company is interrupted by. जो एग्जिस्टेंस होती है जॉइंट स्टॉक कंपनी की वो किसके द्वारा इंटरप्ट की जाती है? Options are by the death of its members या फिर डेथ ऑफ इट्स डायरेक्टर्स या फिर transfer of the share of by the member या फिर नन ऑफ these. अब फटाफट से अपना ऑप्शन चूज कीजिए कि इनमें से कौन सा रीज़न हो सकता है जिससे एक जॉइंट स्टॉक कंपनी इंटरप्ट हो सकती है। तो आई होप यहाँ पे कुछ बच्चों को ऑप्शन पता चल गया होगा या फिर कुछ बच्चों को थोड़ी सी कंफ्यूजन होगी। तो यहाँ पे इनमें से कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं है जिससे जॉइंट स्टॉक कंपनी इंटरप्ट होती है। So our right option is none of these, क्योंकि जो जॉइंट स्टॉक कंपनी होती है ना, देखो उसकी एक अपनी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। ये हमने पढ़ा है इलेवन ट्वेल्थ में भी, राइट। शुरू में बेसिकली हम यही पढ़ते हैं, इलेवन ट्वेल्थ से शुरू हो जाता है ये कि कंपनी की अपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, किसी के आने या जाने का इस पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता। तो किसी मेंबर की डेथ हो जाए इससे भी कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, और भी मेंबर्स होते हैं वहाँ पे। डेथ ऑफ इट्स डायरेक्टर्स, इससे भी कुछ नहीं होता, डायरेक्टर्स तो चेंज होते रहते हैं भाई, रोटे बाय रोटेशन भी चेंज होते हैं डायरेक्टर्स तो।
रिटायर भी होते हैं डायरेक्टर, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। The transfer of share by a member, अब जो मेंबर्स होते हैं कंपनी के जिनके पास ऑलरेडी शेयर्स होते हैं वो ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं फ्रीली अपने शेयर्स को, तो इन तीनों ही ऑप्शन से कंपनी इंटरप्ट नहीं होती है। So the right option is none of these. Okay, तो यहाँ पे लिखा भी मैंने, इसको थोड़ा सा पढ़ लेना आप। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Delegation of authority results in, जो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी होती है इससे क्या रिजल्ट आता है? इससे अवॉइडिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि मतलब हम रिस्पॉन्सिबिलिटी अवॉइड करने के लिए डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी करते हैं। Centralisation of the power at the top level की हम सेंट्रलाइजेशन करके रखते हैं डेलीगेशन के थ्रू पावर्स का टॉप लेवल पे, या फिर cost line of the decisions, या फिर enabling the managers to the distribute their workload. तो फटाफट से अपना राइट ऑप्शन चूज कीजिए यहाँ पे एंड देन मैच करते हैं उसको। तो यहाँ पे देखो एक एक करके समझ लेते हैं। जो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी है वो कभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अवॉइड करने के लिए नहीं किया जाता। जो हमारा वर्क है वो और अच्छे ढंग से हो सके, इस एफिशिएंटली हो सके, इसके लिए हम डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी करते हैं। Okay, centralisation of the power, जब डेलीगेशन की बात हो रही है तो सेंट्रलाइजेशन की तो बात हो ही नहीं रही है ना यहाँ पे। Centralisation just opposite to the delegation. Centralisation में क्या होता है कि हम सारी पावर टॉप लेवल के पास ही रखते हैं, और डेलीगेशन में क्या होता है हम थोड़ी थोड़ी पावर जितनी रिक्वायर्ड है उसको हम नीचे जो लोअर लेवल्स होते हैं उसमें पास आउट करते जाते हैं। Okay, so our right option is enabling the managers to distribute their workload, क्योंकि अगर सिर्फ टॉप लेवल पे ही सारा वर्कलोड रहेगा तो वो उतना एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाएंगे जितना पॉसिबल है। अगर डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन के नेचर पे कि हमें वो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बेसिकली ये इसीलिए किया जाता है ताकि मैनेजर्स का जो वर्कलोड है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए नीचे के लेवल्स पे और सब अपने लेवल पे बेस्ट दे पाएँ अपना। तो ये थे आज के ट्वेंटी क्वेश्चंस, सॉरी टेन क्वेश्चंस, क्योंकि टेन हम पहले कर चुके हैं, तो टोटल हम ट्वेंटी क्वेश्चंस कर चुके हैं। आई होप आपको ये जितने भी क्वेश्चन हमने आज डिस्कस किए हैं सारे अच्छे से क्लियर हुए होंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना है आपको अपने फ्रेंड्स के साथ, and do not forget to subscribe and press the bell icon. And कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर कोई भी क्वेश्चन मैंने जो रेज़ किया हो इस वीडियो के अंदर उसको भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ताकि आपको वो लॉन्ग टाइम तक रिटेन रह सके आपके माइंड में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.